Hello everyone and welcome back. इस ड्रामा के पार्ट सिक्स में आप सभी का स्वागत है। उससे पहले बाकी के पार्ट नहीं देखे हैं तो I suggest पहले आपको उसे देख लेना चाहिए। सबसे पहले सॉन्गू को देखते हैं जो कि इस बात से एकदम रिलीफ हो जाती है कि फाइनली उसकी शादी नहीं हो रही है। इन जैंग और लीवी भी कहते हैं कि नहीं तो हो रही है बट हम कुछ कह नहीं सकते। माय लॉर्ड कोई ना कोई जुगाड़ तो ज़रूर ढूंढ लेंगे जिससे कि शादी मोस्ट स्टेट में हो जाए और रिलेशन अच्छे हो जाए। मोस्ट स्टेट के किंग और क्वीन यहाँ पर विजिट करने के लिए आते हैं, तभी यहाँ पर लीवी और इन जैंग उन्हें परस्यू करते हैं। शादी दो लोगों की मर्जी से होनी चाहिए, अगर प्रिंस और प्रिंसेस ही इसके लिए राज़ी नहीं है तो शादी क्यों करें। इसके बाद मोस्ट स्टेट के किंग और क्वीन भी थोड़े बहुत समझ जाते हैं, लेकिन फिर वो ज़्यादा माइंड नहीं करते और कहते हैं कि ठीक है अभी के लिए शादी हम पोस्टपोन करते हैं। तभी माय लॉर्ड भी इस बात पर कुछ नहीं कहते कि अगर मोस्ट स्टेट के लोगों ने करने से मना कर दिया है तो वो क्यों किसी को डांटे। उसके बाद इंजेंग, लीवेई और स्टूपिड एंड मोस्ट स्टेट को विजिट करने के लिए जाते हैं because most state में जो कल्टीवेशन है वो काफ़ी कम है। वहाँ पर एग्रीकल्चर बहुत ही कम अमाउंट में होता है, इसकी वजह से वहाँ के लोगों में खाने की बड़ी कमी है। यहाँ पर हम स्टूपिड एंड को देखते हैं जो कि अपनी वाइफ को लेक्चर दे रहे होते हैं जैसे कि हमेशा की तरह, और उनकी वाइफ उन्हें अंदर से कर्स कर रही होती हैं कि स्टूपिड एंड जल्दी से भाग जाओ हमारी आंखों के सामने से, दिमाग ख़राब तो वैसे ही कर दिया है। तभी वो कहता है कि तो मुझे लगता है कि तुम लोगों को मेरी बहुत याद आएगी। तभी वो कहती है कि याद माय फुट। इसके बाद स्टूपिड एंड चला जाता है बड़ा सा लेक्चर देकर। वहाँ के सुपीरियर को भी इंजैंग इस बात के लिए कन्विंस कर लेता है कि हमें एग्रीकल्चर हर स्टेट में करनी चाहिए, अगर खाना नहीं होगा तो वहाँ के लोग खाएंगे क्या। और हम बात करें तो मोस्ट स्टेट में दरअसल लोग बहुत ही ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, वहाँ पर ड्रिंक को ऐसे मेडिसिन लिया जाता है। तभी इंजंग भी इस बात से परेशान हो जाता है जब वहाँ के सुपीरियर उसे ड्रिंक करने के लिए बोलते हैं। स्टूपिड एंड को देखते हैं जो कि इस बात से बहुत ही ज़्यादा परेशान था कि उसकी इतनी सारी वाइफ्स हैं लेकिन फिर भी उनमें से कोई भी प्रेग्नेंट नहीं है। और उससे कोई ने भी इस बारे में बात की थी कि तुम में कुछ दिक्कत तो नहीं है। तब यहाँ पर स्टूपिड एंड को पूरा यकीन था कि उसमें कोई दिक्कत नहीं है, भले उसकी वाइफ में हो सकती है। इसके चक्कर में वो, वो एक डॉक्टर को भी मिलने के लिए जाता है। तभी डॉक्टर उसका ही इलाज करने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि तुम्हारी वाइफ में कोई दिक्कत नहीं है, कमी है तो सिर्फ तुम में ही हो सकती है। इसकी वजह से स्टूपिड एंड का दिमाग वैसे ही खराब था। यहाँ पर वो एक बेकार से डॉक्टर से मिलता है जो कि यहाँ पर काफ़ी फेमस था, उससे काफ़ी सारी मेडिसिन लेता है। यहाँ पर वो जोर करते हैं कि तुम ये खाने के बाद एकदम ठीक हो जाओगे। उसके बाद लीवे अब मोस्ट स्टेट में रह रहे अपने ग्रैंडफादर से मिलने के लिए जाती है। यहाँ पर लीवे के ग्रैंडफादर भी काफ़ी स्मार्ट रहते हैं, वो कहते हैं कि चलो ड्रिंक वाला कंपटीशन करते हैं। इसके बाद वो सभी को हरा देते हैं। बारी आती है इंजंग की, तभी इंजंग उनसे बार बार गेम में जीत जाता है और इसके बाद उसके ग्रैंडफादर को ही ड्रिंक करना पड़ता है। पर फाइनली लास्ट में वो उसे ड्रिंक करने के लिए बोल ही देते हैं। इसके बाद वो इंजंग से ये भी प्रॉमिस करवाते हैं कि तुम लीवी का हमेशा ख्याल रखोगे कि नहीं। तभी इंजंग कहता है कि आप चिंता मत करिए, मैं लीवी का हमेशा ख्याल रखूंगा।
इंजंग थोड़ी सी ड्रिंक करने के बाद काफ़ी ज़्यादा ड्रंक हो जाता है, तभी ली वेई उसे उसके रूम में लेकर आती है। यहाँ पर इंजंग अभी ड्रंक होता है तो वो हमेशा की तरह लीवी को किस करता है, उसके बाद सो जाता है। तभी लीवी कहती है कि ओ तुम्हें कुछ याद तो रहता नहीं है जो भी तुमने कुछ किया। इसके बाद लीवी कहती है कि तुम्हें इस बात की सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए बिकॉज़ जो भी तुम करते हो उसके बाद तुम्हें सुबह कुछ याद नहीं रहता। और इसके बाद इंजेंग फाइनली फाइनली शनि स्टेट लौट कर आ जाता है। किंग इंजेंग के काम से काफ़ी ज़्यादा खुश थे तो वो उसे रेवेन्यू डिपार्टमेंट में एक ऑफिशियल बना देते हैं। अब वो सेकंड प्रिंस के काम में दखल अंदाजी कर सकता है और इसके बाद क्राउन प्रिंस को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आती और इस बात पर उन्हें अच्छा नहीं लगता कि इंजेंग आखिर इतना छोटा होते हुए भी उनके ऐसे काम में कैसे इंटरफेयर कर सकता है। यहीं पर हम देखते हैं कि इंजंग की मोमो से बात करने के लिए बुलाती हैं, जिनसे इंजंग की कभी भी नहीं बनती, जो कि इंजंग को बचपन से बर्डन समझती थी। इसके बाद इंजंग ने उन्हें कभी पसंद नहीं किया, ना कि उन्होंने। यहाँ पर वो इंजंग से कहती है कि सोंगवू तुम्हें पसंद करती है, क्या तुम उसे शादी करोगे? तभी इंजंग साफ साफ मना कर देता है और कहता है कि बिल्कुल नहीं, मैं सोंगवू को अपनी एज ए छोटी सिस्टर दिखता हूँ और हमेशा दिखता रहूँगा। के बाद सोंगवू भी ये बात लीवी से क्लियर करती है कि उसे इंजंग पसंद नहीं है, दरअसल उसे कोई और मिल जाएगा। दरअसल वो इंजंग को ऐसी नज़र से कभी देखती नहीं थी, उसे बस इस बात का डर था कि कहीं इंजंग भी उसे गलत तरीके से ट्रीट ना करने लगे। तभी लीवी कहती है कि तुम चिंता मत करो, हम तुम्हारे लिए कोई राजकुमार ढूंढ ही लेंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि सोंगवू बहुत सारी ब्लाइंड डेट पर जाती है, पर उनमें से एक से एक घन चक्कर उसे मिल ही जाता है, लेकिन कोई भी उसे पसंद नहीं आता कि आखिर वो किसे चूज़ करे, बिकॉज़ सारे के सारे एकदम स्टूपिड निकलते हैं। इसके बाद उसकी लास्ट डेट होती है टेंथ प्रिंस से, जो कि एक नंबर के मामा बॉय रहते हैं। यहाँ पर वो कहते हैं कि अगर तुम्हारी मुझसे शादी हुई तो तुम मेरी मॉम का ख्याल रखना, उसके बाद अगर तुमने कोई गलती की तो मेरी मॉम तुम्हें डांटेंगी, उसके बाद तुम अगर गलती नहीं भी की तो भी मेरी मॉम तुम्हें डांटेंगी। इट्स नॉर्मल बिकॉज मैं अपनी मॉम की हर बात मानता हूँ। कहती है कि जाओ रास्ता पकड़ो और निकलो यहाँ से। तभी वो कहते हैं कि तुम टेंथ प्रिंस को मना कर रही हो। यहाँ पर सोंगवू कहती है कि ओह I am sorry, दरअसल मुझ में ना बहुत सारी कमी है, अगर मुझे गुस्सा आता है ना तो मैं तो मैं मुंह तोड़ देती हूँ, तो क्या पता आपकी मॉम के साथ कर दूँ ऐसा। ओह I am sorry, मैंने क्या कह दिया, I am really really sorry, तुम मुझे एक्सक्यूज़ करिए। इसके बाद वो चली जाती है बिकॉज उसे टेंथ प्रिंस से शादी तो बिल्कुल नहीं करनी थी। उसके बाद सोंगवू बाजार में लेवे के साथ घूम रही होती है, तभी वहाँ पर उसे एक छोटा सा बच्चा दिखता है और यहाँ पर वो रो रही थी क्योंकि उसका भाई सोंगवू से मिल नहीं रहा था। तभी यहाँ पर सोंगवू उसके पास जाती है और कहती है मेरा नाम सोंगवू है। तभी यहाँ पर वो कहती है कि नहीं, मेरे ब्रदर का नाम सोंगवू है। तभी यहाँ पर उस छोटी सी लड़की का भाई सोंगवू आता है। और हम बात करें तो इस बंदे का एक बुक स्टोर है और काफ़ी जेंटलमैन है और एक नज़र देखते ही सोंगवू को अपना फ्यूचर हस्बैंड सोंगवू पसंद आ जाता है और वन साइड लव उसे हो जाता है। आफ्टर दैट वो उसके ख्यालों में खोई रहती है। यहाँ पर हम स्टूपिड एन को देखें जो कि मोस्ट स्टेट के डॉक्टर्स दवाइयाँ रिकमेंड कर कर लाया था, उन्हें खाने के बाद उसकी हालत एकदम खराब हो जाती है और वो चलना फिरना भी बंद कर देता है। यहाँ पर उसकी ऑफिशियल वाई हाई तांग उसके लिए एक डॉक्टर हायर कर कर लाती है। तभी वो यहाँ पर उस लिस्ट को देखते हैं तो कहते हैं कि माय लॉर्ड, ये सारी दवाइयाँ खाने के बाद तो आप मरने वाले हैं, इट्स श्योर. तभी यहाँ पर स्टूपिड कहता है कि मैं मरने वाला हूँ, तभी वो कहते हैं कि हाँ ये आप क्या खा रहे हैं, ये तो एकदम जहर है। बस स्टूपिड एन की हालत ख़राब थी बिकॉज वो इतना बेवकूफ़ जो है। तभी हम यहाँ पर उसकी सारी वाइफ्स को देखते हैं जो कि अपना टाइम एंजॉय कर रही होती हैं। यहाँ पर आज वाइट टू का बर्थडे था, इसलिए सभी काफ़ी एंजॉय करती हैं और इस बात के लिए काफ़ी खुश होती हैं कि फाइनली स्टूपिड एन अब हमारी ज़िंदगी से थोड़ा थोड़ा दूर जा रहा है। आई होप वो जल्दी निपट ही जाए बिकॉज उसने हमारी ज़िंदगी एकदम जहन्नुम बना रखी है। तभी यहाँ पर स्टूपिड एन को पता चलता है कि आखिर कमी क्या है। यहाँ पर वो उन सभी को एक चीज़ दिखाता है। दरअसल उसे पता चलता है कि उसकी वाइफ कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस ले रही हैं। अब जिसे कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस नहीं पता सो पढ़ाई लिखाई करो। तभी वो कहता है कि इसीलिए तुम लोग प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हो बिकॉज तुम लोग मेरे बच्चे को बेयर करना चाहती ही नहीं हो। तभी यहाँ पर वो इन सभी पे गुस्सा होने लगता है। यहाँ पर उनकी सारी वाइफ का गुस्सा अब दरअसल सब्र के बाहर था। भी स्टूपिड एंड पे ही चिल्ला पड़ती हैं और कहती हैं कि तुम समझते क्या हो अपने आप को, तुमने कभी हमें अच्छे से ट्रीट किया भी है या नहीं जो हम तुम्हारे बेबी को बर्थ दें, तुम्हें पता भी है कि आखिर तुम हमें कैसे ट्रीट करते हो। और इसके बाद हाँ तुम्हें तो हमारे नाम भी याद नहीं रहते। यहाँ पर स्टूपिड एन को पता चलता है कि वो हमेशा हर किसी को मिस इंटरप्रेट करता है, जबकि उसे किसी के नाम भी याद नहीं रहते। आफ्टर ऑल वो तो शक्ल भी याद नहीं कर पाता। इसके बाद स्टूपिड एन का गुस्सा आज काफ़ी हाई था। इसके बाद वो कुछ भी नहीं सुनता। आफ्टर दैट इन सभी को पनिश करने के लिए नीचे बैठा देता है। हाई तांग एक प्रिंसेस है और स्टूपिड एन की ऑफिशियल वाइफ है, तो उससे पहले हिट नहीं करता, उसकी सारी वाइफ को ज़रूर हिट करने लगता है। तभी यहाँ पर बाहर से ली वेई और यिंग गुआन आते हैं और इसके बाद उस स्टूपिड एन को रोकते हैं और कहते हैं कि आप ये सब नहीं कर सकते। दरअसल हाईतांग के साथ तो बिल्कुल भी नहीं, अपनी बाकी वाइफ के साथ भी नहीं। युंग युआन एक प्रिंसेस है तो उसकी बात स्टूपिड एन मान जाते हैं, लेकिन काफ़ी गुस्से में, और कहते हैं कि मुझे इनकी शक्ल भी नहीं देखनी। तभी यहाँ पर उनकी सारी वाइफ कहती हैं कि हमें तुम्हारी शक्ल नहीं देखनी, हम तुम्हें आज के बाद छोड़कर जा रहे हैं, तो ना ही हमारे पीछे आना ना ही कुछ। तभी स्टूपिड एन कहता है कि तुम मुझे छोड़कर कैसे जा सकती हो, मैंने तुम लोगों पर इतना पैसा खर्च किया है, तुम्हें फीड किया है, आफ्टर दैट तुम मुझे छोड़ के जा रही हो। तभी वो कहती हैं कि अच्छा तो तुम्हें तुम्हारे पैसे चाहिए, थैंक यू सो मच बताने के लिए, हम तुम्हें तुम्हारे सारे पैसे सूद समेत वापस कर देंगे, इसीलिए हमारी ज़िंदगी से दूर रहो। तभी यहाँ पर उनकी सारी वाइफ उन्हें छोड़ के चली जाती हैं और स्टूपिड एन हमेशा हमेशा के लिए अकेले रह जाते हैं। बट ये सोलर लेडीज़ की सेना यहाँ नहीं रुकने वाली थी। इसके बाद ये सभी डिसाइड करते हैं कि हम ऐसे हार नहीं मानने वाले। आखिर स्टूपिड एन ने कहा कैसे कि हम कुछ कर नहीं सकते। ये सभी डिसाइड करते हैं कि आफ्टर ऑल ये सभी एक बिजनेस स्टार्ट करेंगे जिससे अपनी लाइफ चलाएंगे और उसके बाद इन्हें किसी पर भी डिपेंड रहने की ज़रूरत नहीं है। और ये बात ली वही इंजंग के साथ भी शेयर करती है। तभी इंजंग कहता है कि तुम चिंता मत करो, मुझसे जो भी हेल्प हो सकेगी मैं करूँगा, और अगर तुम सभी चाहते हो कि तुम्हें बिजनेस स्टार्ट करना है तो कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तभी हम यहाँ पर हाउजिया को देखते हैं जिसका बाहर जाना सेकंड प्रिंस ने दुश्वार कर दिया होता है। वो उसे कभी भी बाहर नहीं जाने देते और उसे हमेशा पहले से बंद कर कर रखते हैं। हाँ, उस लीवी से तो कभी भी नहीं मिलोगी। यहाँ पे सोंगवू भी दूसरे सोंगवू को परस्यू कर लेती है और उसे अपने प्यार का इजहार कर देती है। दरअसल सोंगवू एक प्रिंस नहीं है तो उससे उसकी शादी होना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन फिर से सोंगवू ये डिसाइड करती है कि वो शादी करेगी तो सिर्फ और सिर्फ सोंगवू से। उसके लिए अपनी प्रिंसेस की पोजीशन छोड़ने के लिए भी तैयार है। आफ्टर दैट सोंगवू भी उसे पसंद करता है तो वो सोंगू से शादी करने के लिए तैयार हो जाता है। फिर that इन दोनों की शादी हो जाती है और किंग भी इसको अप्रूव कर देते हैं और कहते हैं कि अगर तुम इसके लिए तैयार हो तो that's all. के बाद सोंगू पैलेस छोड़ के चली जाती है। हाँ, वो काफ़ी दुखी भी होती है because उसे अब लीवी से लड़ना इतना पसंद आता। तभी लीवी कहती है कि तुम चिंता मत करो, हम फ्रेंड्स हैं और हमेशा फ्रेंड्स रहेंगे। तभी यहाँ पर सोंगू कहती है कि हाँ तुम भी चिंता मत करो, मैं तुम्हारा पीछा कभी नहीं छोड़ने वाली। उसके बाद पैलेस में एक फेस्टिवल का अनाउंसमेंट होता है। यहाँ पर इंगुआन को जिम्मेदारी दी जाती है, पर इंगुआन ये चाहती है कि लीवी सब कुछ जल्दी से सीख जाए। इसके बाद उसकी सारी जिम्मेदारी वो लीवी को दे देती है और कहती है कि अब तुम इंजंग की ऑफिशियल वाइफ बनने वाली है तो ये तुम्हें संभालना स्टार्ट कर देना चाहिए। तभी लीवी सारी तैयारियां करती है, पर लास्ट मोमेंट में उसे पता चलता है कि दरअसल क्वीन ने अनाउंस किया है कि सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल वाइफ ही इसमें एंटर कर सकती हैं और कोई भी नहीं। इसके बाद लीवी काफ़ी ज़्यादा अपसेट हो जाती है। यहाँ पर इंगवान भी इसमें जाना नहीं चाहती थी, बट उसे जाना पड़ता है because उसे फोर्स किया गया था। इंजंग ही मना करता है बट उसे भी जाना पड़ता है because उसने ही ये फेस्टिवल हेल्ड किया था। इसके बाद लीवी बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो जाती है और ड्रिंक करने लगती है और वो सभी को ब्लेम करती है कि आखिर उसकी गलती क्या है। तभी यहाँ पर इंजंग भी वो फेस्टिवल बीच में छोड़कर लीवी को देखने के लिए आता है। यहाँ पे लीवी गुस्से में आकर उसके ऊपर अपने वाइन का मग फेंक देती है और उसके बाद उसके सिर में चोट लग जाती है। तभी लीवी सॉरी बोलती है और कहती है कि I am sorry but मेरा ये इंटेंशन नहीं था कि मैं आपको मारूं। लेकिन इंजंग उसे डबल सॉरी बोलता है और कहता है कि I am sorry कि ये सब सिचुएशन आ गई, मुझे नहीं लगा था कि ऐसा कुछ होगा। लेवी अभी भी काफ़ी ज़्यादा नाराज़ होती है। तभी इंगुआन उससे बात करती है और कहती है कि तुम चिंता मत करो और कहती है कि यहाँ के रूल्स कितने अजीब हैं, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तभी इंगुआन कहती है कि सेम, हम इन रूल्स को ज़रूर बदलेंगे और देखना सब कुछ बिल्कुल सही हो जाएगा। तभी यहाँ पर हम बात करें तो इंगुआन एक तरह से लीवी की बड़ी सिस्टर की तरह काम करती है, इसीलिए लीवी को इंगुआन बहुत ही ज़्यादा पसंद है और इंगुआन भी लीवी को अपनी छोटी सिस्टर की तरह देखती है। आफ्टर that अगले दिन हम इन सभी लेडीज़ को देखते हैं जो कि अपने लिए नया बिजनेस ढूंढने का सोचती हैं और ये डिसाइड करती हैं कि वो एक रेस्टोरेंट खोलेंगी जहाँ पर वो सारे नाइन स्टेट के अलग अलग डिशेस को उन सभी के सामने प्रमोट करेंगी ताकि सभी अपने होम टाउन को मिस ना करें और हर एक डिश को एंजॉय कर सकें। और कोई भी उन्हें होटल रेंट पर देने से मना कर देता है, पर आफ्टर that finally उन्हें एक रेस्टोरेंट मिल ही जाता है। और यहाँ पर हम इंजंग और फिफ्थ प्रिंस को देखते हैं जो कि बाहर से देख रहे होते हैं कि उनकी वाइफ्स क्या कर रही हैं। उनके काम में दखल नहीं देते because वो भी चाहते हैं कि उनकी वाइफ थोड़ी इंडिपेंडेंट बने और बिना उनके हेल्प के तो वो कुछ भी कर सकते हैं। सो इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे खत्म हो जाता है। Thank you so much guys for watching.